कास कांफरेंस का जो में परकश है जो पिछले कल शाम को ग्रेटर प्राश हरी है मैं एक इंसिडेंट हुई जिस मैं एक गत्की की जान गई है उसके गाले मैं मैं डिटेल में आना चाहूँगा ग्रेटर प्राश में एक लैंड पिस्प्यूट है जो लैंड है वो 33 मखले की है जिसमें प्राइमरली दो पार्डीज है एक बल्मीर सिंग और बुसरी पर्शोतम एक वोड का आडर आता है बाइस थारी को वाइस अप्रड़ को वोड का आडर आता है वोड के आडर को इंप्रिमेंट करवाया गया उसको जो दूनों पार्डीज है उनको नोट करवाया गया कल शाम को हमारा जो चोगीन चार्ज है ग्रेटर प्राश का उसको और सब्सक्राइब गंग्याल को कि खोन आता है कि वहां प्लाट में जो डिस्प्यूटर प्रापर्टी है सब्सक्राइब है उसमें दोनों पार्टीज के लोग अकठे हुए हैं लाना कर होने का देशा है शोप्यव सर्फ बहां पर पहुंचता है इन डगमी टाइम जहां कंफ्लिक्ट वाइज होता है और दोनों पार्टीज के लोग आपस में उनकी स्कफल होती है उसमें कुछ एंडि सोशल आलेमेंट ये लैंड ग्रैबर्स हैं वो भी बैजन थे स्कफल में कुछ लोग इंजर्ड होते हैं उसमें से एक व्यत्पी अव्तार सिंग जो रिवीसली इंजर्ड होता है पुलीस पार्टी ने इंजर्ड लोगों को जी अंसी में शिफ्ट किया कुछ को गोवर्मन्ट हास्पिट्यों गांदी मेगर में शिफ्ट किया जी एमसी में डूरिंग ट्रीटमेंट अनफार्चमेटली अक्तार सिंग की डेफ हो जाती है जो अतार सिंग का अंकल है उसमें रिटिन अप्लिकेशन दी है और फिर उसके ओपर फाई आर्जिस्ट को होती है जो अभी तक चे लोगों को इस केस में डिटेंट किया गया है कि इसकी नव्यूत को समस्ते हुए एक स्पैशल इंवस्टिगेशन टीम गठित की गई जिसको हैड स्टिपो सीटी सौंज कर रहे है जो गहां पर मौके पे हमारे अफीसर तरह वो लानावी स्टेशन को कंट्रोल नहीं कर पाया क्राइटिस्पेट नहीं कर पाई इतनी उनके अपने साथ महनपाद लेके नहीं गए उनके ओपर भी कारवाई की गई ऐसा चो गंग्याल के ओपर भी कारवाई की गई इस मोमेंट में जो ब्रीव फैमिली है जिन्होंने अत्माइट इंडिविज्योल वो दिया है हमारी सिंपतीज उनके साथ है हम फैमिली को और जुमों की जनता को अच्वासन देते हैं इस की इन्वेस्टिगेशन प्रोफेशनल ही की जाएगी और जो लोग भी इसमें मलबस पाए जाएंगे पास्ट में चाहें ऐसा भी रिकार रहा हो उनको कानूनी तोर पर जो सजा बनती हो भी बदलाई जाएगी मैं आपके मादियम से जन्हों की जनता को अच्वासन देना चाता हूँ जो नैंड ग्राबर है बुन्डा अलिमेंट्स है जो कुछ गैंगेस्टर्स के साथ मिलके जो लोगों की प्रापटियां हर्प करना चाते हैं उनके लिए जे डिस्ट्रिक प्लीस की और से वार्मिंग है यह वो चंद ही दिनों में आएंगे चाहे वो सबस्ट्रिक केस में हो जब यसे में हो मैं आपको बताओ कि एक वांटेड क्रिमिनल जिंदर सिंग जो सिंबल कैंप का रहने बाला है वो अपनी रेस्ट को रेड कर रहा था कुछ महीनों से कल रात को ही डिफ्रेंट लोकेशन्स पे पुलीस में रेड करके उसको डिटेंड किया और आज उसको जेल में अलाज किया है आपके मादिम से जमू की जनता से मेरी अपील है कि लान अदल मनाई रखें अगर किसी को किसी की प्रापटी पे कोई जबजस्ती कबजा करता है उसके लिए इंस्टिशिशनल फोरॉम्स हैं डिफ्रेंट फोरॉम्स हैं वहां पे वो अप्रोच करें ना कि लान अडर को अपने हाथ लें यो भी इस केस में मरवस पाए जाएंगे उनके ओपर करवाई की जाएगी और जो पुलीस वहां पे मजूद थी जो कंसर्न इंचार्ज मजूद से जैसा आप मैं कहा कि वो सिच्टूशन को कंट्रोल नहीं कर पाए उसके उपर भी जो है हमने कारवाई की है आपके मादिम से जमूद की जन्ता को मैं ये अपील कर पाचाता हूँ कि उनके एरिया में अगर कहीं ऐसे डिस्प्यूट है लैंड के डिस्प्यूट है तो उसके बारे में हमें बताएं ताकि हम जो कंसर्न रेवनिय अथार्टीज हैं उनको आंड़ लेके उन मसलों को जल्दी से जल्दी हल करेंगे हर थाने में एक प्रापटी डिस्प्यूट रिजिस्टर बनाया जाएगा जिसमें जो डिस्प्यूटर प्रापटीज है थाने की युरिदिक्शन में उनका पूरा ब्योरा दिया जाएगा पूरी इस्ट्री लिखी जाएगी और जोनल एस्पी ती क्यादत में टास्क पोर्स बनाई जाएगी उनकी जोन में यहां यहां पे भी डिस्प्यूट है उसको लीगली कैसे हल कर सकते हैं और जन्दी से जन्दी जो है उनको हल किया जाएगा बाटकिस के साथ ही आप के माध्यम से मैं ज हम्गह की जन्दा को जे मैसेग दहना चाहता हूँ कि जो करिम्नल आलिमेंट्स हैं जो बkówनडबंउट्स हैं जो लैंडक्रैनष के साथ मिले हैं, उनके पीशे हम पड़े हैं, जल्दी ही वो जेल की सलाखों के पीशे होंगे, और आप साथ से हम तावन चाहते हैं, कि अगर उनको अहीं पर भी कर्मिरल एलिमेंट की खबर आती है, तो हमें बताए, ताकि हम जो कनूनी कारवाई उनके ओपर बनती होगी, वो जुर करेंगे, जैसा मैंने बताया कि अभी तक की इन्वेस्टिगेशन में जो हैं, छे लोग जो हैं, डिटेंट किये गए हैं और इसकी सूची आगे बढने वाली है, उनके नेम, डिटेल्स, जो डिटेल्स में हम प्रस नोट जारी करेंगे अभी, उसमें आपको में जाएंगे जैसा मैंने आपको बताया कि चोकी अफसर के उपर भी कारवाई की गई है, इनकॉरी इनिशेट हुई है, अमरे सिनियर अफीसर जो है, इनकॉरी कर रहे हैं, जैसे इनकॉरी की फाइंटिंस आईगी, जो अप्रोप्रेट कारवाई बंती होगी, वो की जाएगी. जल्दी से जल्दी जो है, हम केस को जो है, अन्मेर्ट्स जो है, पर्जूड करेंगे. जो कोट का जो आदर था, उसमें जो क्लीर नी लिखा था कि रिस्टेडिंग आदर था, कि उसमें नोड कराना है, और जिस पार्टी की भी वहाँ पे पोजेशन है, उसको डिस्टर्ब नहीं करना है. इशू जे हुआ कि वो आदर नोग पराया गया था, इशू जे हुआ कि जब ऐसचों साथ को जे फोन आया, कि वहां पे कुछ लोग कठे हुए है, हम लान आडर बनने जा रहा है, लान आडर का देशा है, तो इमिडेटली जो है, हमारी पुलीस पार्टी वहां कुछी, और नोग पर इसकफल हुए, वहां क्फलिक्ट हुआ पार्टी अपस मैं, उसमें कुछ लोग हिंजर हुए है, सर एक रात को जब एक शक्स की मौत इसके परिवार क्या रहोती है, वो लगा रहे है कि जो SP South हैं, उनको अपाल पिलिए, उनोंने तुरांट एक्शन लिया, उसके अगर उनके में जो फाल पाया गया ता कारवई की जा इसको अच्छो को जो है अटेज किया है उसके ओपर भी इंक्वारी जो है इनिशेल हुई है इसकी फुटेज भी आपने लेखी होगी अभी तक इडंटिफाइए करने में इसना प्रॉब्लों की ओवारे लोगों की वहां थी अगरी शे लोग डिटेन होगे जैसे जैसे एविडेंस आएगी पर फुटेज को के थू ही जो अभी तक लोगों को डिटेन किया गया है और जैसे जैसे एविडेंस आएंगी परदर इविडेंस आएंगी ऐसे जैसे आगे और भी जो है डिटेन होगे और रेस्ट होगे तुस स्पेशल एक्शन टीम का गठन किया गया है और आप लगते हैं इस तरफ ऑप्रेशन चकरव्यू और दूस तरफ इस टीम का गठन आने जो एउपरेशन चकरव्यू है यह गैंवेस्टर्स के पोलेखे हैं जो गैंवेस्टर्स हैं उनकी मेंबर्स हैं और मसल्मैन हैं उनकी जो उपर जो केसिस लगे हैं उनकी केसिस की अच्छा टक से पहर भी हो अनकी प्रापरी डिटेल्स और जो दिस्प्यूटड पापटीज में वो इन्वाल्व होते हैं वो इसमें लगवर जो 15 परामीटर्स हैं जिसके उपर जो है इंफ्रमेशन क्लेक्ट की जा रही है में परपस इसका जो है अफ्रेशन चकरविव का जे हैं कि जमू डिस्ट्रिक्स से जो है जो गैंगेस्टर्स हैं इनको खत्म कपना है और जो भी करनोनी तोर पे जो इनको जो काहिमें जैसे से इनवाउं होंगे जे इनको जैसे ही बुक किया जाए उनको करनोनी तोर पे सजाद लाई जाए अब जाए जो है जो है जो बोर्ड ऑफ डाक्टर्स को स्वार्टम हुआ है अभी इनिशिकेशन जो है इनिशिल स्टेज पे है कल राद को एफ इस पर हुई है तो आज जो है जो बोर्ड ऑफ डाक्टर्स को स्वार्टम हुआ है एवन जो सीन आफ क्राइम का मुएना किया गया है तो जैसे जैसे उसमें कुछ लोगों की इन्वाल्मेंट पाई जाएगी ऐसे ही उनके उपर कारवाई की जाएगी किसी को घ्रीम जित देने का असे सवाल नहीं है बिदोड इंवस्टिगेशन जैसा मैंने आपको कहा की जोनल स्पी लेवल पे टास्पोर्स पनाई जाएग वो हार्थाने में होगे जो भी डिस्प्यूटर प्रापर्टीज है उनका प्योरा जो डिटेल में है उसमें लिखा जाएगा और यह स्टाइप की इंसिदेंट्स इसको कतम करने के लिए हमारा जो हमला है चाहिए वो जोनल स्पीज हैं सटो साइबान है उनको डिटेल्स में इंस्ट्रक्शन्स बात साम कर दी है और फ्यूचर में यह मामने बहुत कम हो जाएंगे निखलीजी बन हो जाएगा सब्सक्राइब करने के लिए कोई एक्षेल लिया गया बात बुल किसी किसम की उनकालों ने काल ग्यारा बजे हम हाई वे बंद कर देंगे और पुरा कोले की जब तक जो हमने पिताए हैं वो लोग रस नहीं होते हैं जैसा मैंने काँ कि ड्यजीजड की फैमिली के साथ हमारी फुल सेंपथी से हैं अरहोंने अपना धी में cope हैं होया है जो PSI का क्या रोर रहा, चोपीन चार्ज का क्या रोर रहा, क्या कंड़क्ट रहा, उसके उपर डिटेर्म में जो है, हमारी इनकवारी चल वही है. सर, आखिर में जाना चाहेंगे, के सरे ऐसे मामले हैं, जो की PSI इसको जो हम उसकी जांच करने के लिए जिम्यदारी दी जा रही है, वेकिने, आसनी, क्या आपको ले लगता कि इस तीच की जुरूर्ट है, कि किसी जिम्यदार जो, उसको इस तरह के केसिस की जांच करने की जि जो ग्याल थाना है, आपरेशन चकरव्यू, जासा मैंने कहा कि जी प्रटेंड करता है, जो गैंस हैं, गैंके जो मेंबरांस हैं, जो कुछ ऐसे एलिमेंट्स हैं, जो किसी भी गैंको बिलाम नहीं करते हैं, जैसे मसलमन हैं, उनकी डिटेल, ठाने में रहें, स्पोस कोई केस से बाहर आता है, सजापार के बाहर आ रहा जाए, जोटे हो रहा जब प्येसे से बाहर आ रहा है, उसकी डिटेल जो है हमारे पास रहे, ताकि हम उसके ओपर जो है एफेक्टिव सर्विलेंस मौन कर सकें, अगर वो दुबारा कहीं आपनी एक्टिविटीज की ओर तो अकार्डिमली हम उसके ओपर जो है आपनी कानूनी कारवाई कर सकें ताकि कोई ऐसा निचर में इनके थूँ जो है क्राइम ना हो सुसाइटी में